हालो एर्रीवन वेल्कम बेक टो प्रेंस एक्षिशन चैनल फ्रेंट्स आज हम लोगे आपर सॉल्व करेंगे क्लास 10 अरस अगवल की बुक से गाईज नियू एडिशन से एक्सराइस टूबी का कोशिशन नमबर 21 और 22 अगर नहीं किये तो इस वीडियो की एंड में पॉलिनॉमिल क्लास 10 प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी दैन उसमें सारे एक्सराइस के अगर आप चानल पर नहीं है और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आई ये कोशिशन नमबर 21 solve कर लेते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं पॉलिनॉमिल में हाइस टिगरी कितनी है? 3 है इट मींज यहाँ पर जीरो फॉलिनॉमिल कितने होंगे? 3 होंगे 1 आपको given है बाग के 2 आपको find out करने है तो आईए कैसे करेंगे? So again, same जैसे हम इससे पहले कोशिशन में करते थे important not आपको लिख देना है same if alpha is a zero of polynomial fx then x minus alpha is a divisor or factor या दो नहीं है divisor of fx यह जो given polynomial है fx इसका divisor होगा या फिर कह सकते है factor होगा now आपको alpha की value क्या दी है या 2 upon 3 दी है that means x value के लिए fx किसके एकवल है? 0 के एकवल है यह polynomial so यहां से जब हम देखेंगे आपका x minus 2 upon 3 यहां से हम 3 LCM ले ले लेंगे तो यह हो जाएगा आपका 2x sorry 3x minus 2 so यह भी आपका 0 के एकवल होगा जिसके आपको नहीं होता 1 होता है cross multiply कर लेंगे that means 3x minus 2 भी आपका किसके एकवल होगा? 0 के एकवल होगा 3x minus 2 is a divisor of fx right now 3x minus 2 से हम लोग divide करेंगे equation क्या दी है? 3x cube plus 16x square plus 15x minus 18 को right now 3x में किसकी multiply करे? 3x cube आजाए x square की तो 3x cube minus 2x square sign change cancel तो यहां पर plus 16x square है यहां पर plus 2x square है तो 18x square हो जाएगा यहां से आजाएगा 15x now किसकी multiply करें? 3x is a 9 3x is a 18 that means 9x की so plus 9x कर देते हैं that means 9 to the 18 c6 की multiply होगी c6 is a 18 होता है guys तो 6 to the 18 that means 18x square and minus 6 to the 12 that means minus 12x right? तो 6 to the 12 and 6 to the 18 आपका यहां से आ जाता है now sign change now यह क्या हो गया? 15 और 12 कितना हो गया? 7 and यह 2 यहां से क्या गया? 27x आ गया ठीक है? now यहां से उपर से क्या जाएगा? 18 अब हम देख रहे हैं पावल क्या है? same है that means again divide होगा तो 3 9s are 27 that means plus 9 कर दें तो 3 9s are 27x and minus 9 to the 18 sign change, cancel, cancel, cancel answer remainder के आ गया? आपका g रो आ गया यहां से it means आपको by division algorithm मालूम है division algorithm fx equals to gx divisor into qx quotient plus rx remainder के equal होता है now यहां पर आपका divisor क्या है? 3x minus 2 है quotient क्या है? x square plus 6x plus 9 है and remainder क्या है? आपका g रो आया ठीके, so यहां से fx क्या हो गया? आपका it means हम directly लिख भी सकते हैं fx equals to gx into qx now अब आप क्या करेंगे? यह तो आपका already एक factor है तो इसके factor कर लेते हैं x square plus 6x plus 9 that means 9 was a 9 तो 9 के ऐसे factor जो multiply करने पर तो 9 आए and add यह sum अब सब्टेट करने पर 6 आए अब 3 3 is a 9 होता है और 3 plus 3 6 होता है तो चल जाएगी value x square plus 3 plus 3 into x plus 9 it means x square plus 3x plus 3x plus 9 so यहां से आपका x को मन आ जाएगा so x plus 3 भार x right and यहां से plus 3 को मन आ जाएगा so x plus 3 it means x plus 3 into x plus 3 आ गया इसके factor now put कर देंगे value fx equals to 3x minus 2 into x plus 3 into x plus 3 अब आपको मालूम है fx 0 के equal है so 3x minus 2 into x plus 3 into x plus 3 equals to 0 मालूम है न क्यों equal है 0 के क्योंकि 0's of the polynomial है यह values है आपके put करने पर x के लिए so यहां से x की value आ गई आपके 2 upon 3 and यहां से x की value minus 3 and यहां से x की value minus 3 2 upon 3 आपको already given था so all the 0's are 2 upon 3, minus 3, minus 3 right इस तरीके से question number 21 आपका completely solve हो जाता है main concept में जो problem आती है वो सभी को यहां पर आती है कि इस से कैसे divide करते है so इसको solve करने का तरीका है कि हम LCM ले ले लेते है 3x minus 2 upon 3 आ जाता है यह जो 3 है यह आपका remove हो जाता है क्योंकि आपको मालूम है x equals to 0 होता है fx equals to 0 होता है 0s of the polynomial so 2 upon 3 के लिए तो 0 के एक्क्वल होता है right so हमें मालूम है यह 0 हो दो पॉलओ मेल है fx equals to 0 है यह एक factor है fx का तो यह factor भी 0 के एक्क्वल होगा right क्योंकि हमने जैसी यहां पर देखा न सभी factor 0 के एक्क्वल होता है same single factor भी तो 0 के एक्क्वल होगा जैसे हमने single single रख एक्के value find out की है सेम यहीं पर हमने सिंगल को 0 को इकमल पूट किया तो 3x-2 आ गया नाओ यह क्या कहला है आपको डिवीजर कहला है इससे डिवाइड कर दिया तो हमारी वैल्यू आ गई सभी 0s of the poil law milky राइट सो अगर आपको समझा गया वीडियो लाइक कर दीजें कमेंट कर दीजें असमें मुझे समझा गया नाओ नेक्स कोशन नमबर 22 साल कर लेते हैं नाओ कोशन नमबर 22 आपको दिया हुआ है find all the zeros of 2x की पबब 4 minus 3x cube minus 3x square plus 6x minus 2 if it is given that two of its zeros are 1 and 1 upon 2 यह आपको given है so same हम लोग यहां पर करेंगे important not वो आपको लिखना है same सबसे पहले जो कि मैंने आपको सभी कोशन में आपको बताया है easily if alpha is a zeros of fx then x minus alpha is a divisor या फिर कहेंगे factor of fx ठेक है right so यही apply करेंगे दो zeros of the polynomial दिये है it means alpha की जंगा एक बार 1 और एक बार alpha की जंगे minus 1 upon 2 x minus 1 and x minus 1 upon 2 solve करेंगे तो x minus 1 and 2x minus 1 upon 2 यह आजाएगा so आपको मालूम है fx equals to 0 that means x minus 1 into 2x minus 1 upon 2 equals to 0 के equal होगा यह भी चीदों के equal होगा so जिसके upon में कुछ नहीं होता 1 होता है तो multiply कर लेंगे it means x minus 1 into 2x minus 1 equals to 0 यह 2 का चल जाएगा multiple में so यह हमारे fx के क्या आगए दो factor आगए 0 के equal now इन दोदों के multiply कर लें हम लोग तो equation आजाएगी तो 2x square x के 2x में करेंगे 2x square minus x minus 2x and minus minus plus 1 तो हमारी value के आगए 2x square minus 3x plus 1 equals to 0 के दीजे यह फिर fx के equal माल लीजे कि यह आपका divisor है is a divisor of ठीके यह fx के equal यह आपका किसके equal है fx के equal नहीं होगा guys यह इसका factor है क्योंकि fx equals to 0 so यह भी आपका 0 के equal होगा that means यह आ गया this is a divisor of fx ठीके तो धिहान रखना है right में equal में आपको fx नहीं लिखना है क्योंकि fx यह आपका function यह है fx 0 के equal that means यह factor भी 0 के equal so we can say this is a divisor यह फिर factor of fx now अब हमारे divisor आगया 2x square minus 3x plus 1 so हम इससे अपने given equation को divide करेंगे 2x की power 4 minus 3x cube minus 3x square plus 6x minus 2 इसको हम divide करने जा रहे है cross check कर लेते हैं 2x की power 4 minus 3x cube minus 3x square plus 6x minus 2 divisor 2x square minus 3x plus 1 समझ आ गया ना 2x square minus x minus 2x and plus 1 आई यह solve कर लेते हैं 2x square में किसकी multiply करेंगे x square की तो 2x की power 4 आएगा minus 3x cube and plus x square sign change cancel end यह आपका minus 3x cube plus 3x cube यह भी cancel हो गया भई वा भई वा यह दो और इस हो गया minus 4x square plus 6x and हैसे minus 2 so आप किसकी multiply कर दे बही minus 2 की minus 2 की multiply करेंगे तो 2 to the 4 minus 4x square minus minus plus 6x and minus 2 sign change तो cancel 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 0 remainder के आगे 0 गया तो बड़ी चल्दी solve हो गया right so यह आपका solve हो गया divide कर के आगया यह value आपकी that means this is divisor this is quotient and this is your remainder right now आपको मालूम है division algorithm by division algo fx equals to gx into qx plus rx के equal होता है अब बहिए gx क्या है आपका 2x square minus 3x plus 1 है quotient क्या है आपका x square minus 2 plus remainder 0 right so हमने यह divisor and quotient रखा and remainder की value तो बहुत सारी works में आपको दिया भी हुआ होगा fx equals to gx into qx so वो यहीं से आता है division algorithm के true क्योंकि यहाँ पर rx की वाली हमारी 0 हो जाते है चो remainder से आई है right now इसके factor तो आपको मालूम है क्या है x minus 1 है and 2x minus 1 है अब बहिए इसके factor क्या हो जाएंगे x square minus 2 आप क्या कर सकते हैं हम factor करते हैं x square minus 2 एक तो solution है आपका x square equals to 2 plus minus root 2 जब 2 जड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा root 2 में convert हो जाएगा दूसरा आप क्या होता है दो method है guys आपके solve करने के कोई भी method solve कर लिजेगा x square minus 2 तो इसे किस तरी किस लिए रख सकते हैं x square minus root 2 का square that means a square minus b square so x minus root 2 into x plus root 2 ठीक है तो यहाँ से आपकी value आगई x minus root 2 into x plus root 2 so यह भी आपका factor होगा and यहाँ से जैसे x की value आई है x equals to plus minus root 2 so हमारी alpha की value 2 आगई तो हम इसे क्या लिखेंगे x minus root 2 और x plus root 2 ठीक है राइट हमने जैसे हमारी x की 2 value आगई तो अगर alpha zero is over the problem में तो x minus alpha भी होता है ना so हमने x minus alpha की जगे एक बार root 2 and एक बार minus root 2 रखा तो यह plus हो गया ठीक है तो यह first method था first method and यह second method जो best लगे आप वो करके दिखा दीजेगा लेकिन दिखा जरूर दीजेगा ठीक है दोनों में से जो method आपको best लगे now हम इसको आगे solve कर लेते हैं करके जरूर दिखा दीजेगा इसके factor क्या हो गए आपके x minus root 2 into x plus root 2 अब zeros of the polynomial है तो fx 0 के equal होता है so x minus 1 2x minus 1 into x minus root 2 into x plus root 2 भी आपका 0 के equal होगा so यहां से x equals to 1 यहां से 1 upon 2 यहां से x equals to क्या जाएगा आपका root 2 and यहां से x equals to minus root 2 तो यह क्या गए आपके 0s of the polynomial hence all 0s are 1, 1 upon 2 root 2 and minus root 2 so यह आपके 0s of the polynomial find out हो गए यही तो आपको find out करने थे थाना बहुत easy इस तरीके से question number 22 पुरा स्वाल हो जाता है फिर से देख लीजिए यह alpha है तो x minus alpha divisor होगा that means हमने इस form में लिख लिया अब आपका मालूम है 0s of the polynomial fx 0 के equal है तो यह भी आपको 0 के equal होगा so यह value आपकी that means यह भी 0 के equal होगा यह factor होगा fx के so यहां से हमें दोनों को multiply किया तो divisor value आगई यह divisor है divide कर दिया तो division algorithm से हमें gx qx पता चल गया now हम नहीं हाँ पर value put की इसके factor किये तो यह आगए and then fx को 0 के equal put किया तो आपके सारी 0 के equal put होगा आपके 0s of the polynomial find out होगा है न सोईजी तो समझ आगए तो वीडियो लाइक कर दीजा और कमेंट कर दीजा यह समझ आगए okay so मिलते हैं next वीडियो में गाईज चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना bell icon पर all press करना मत भूलिएगा and अपने friends को ज़्यादे स्यादा share कीजिए अब आप एंडी स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको प्लेलिस्ट अविलेबल हो जाएगी यह सभी आपके लिए बहुत ज्यादा helpful है okay bye bye take care